क्रिसान सात्य नमस्कार शात्यों वीडियो में मट्र की फसल देख पा रहे हैं यह हमने लगाई थी 11 अक्टूंबर दुएटीस और आज है 18 नमबर दुएटीस यानिक इसको एक महिना और छे साथ दिन हो चुके हैं और आप सामने वीडियो में देख पा रहे हैं इसमें अभ साथियों में खात कब देना चाहिए वह मैं आपको बता जाता हूं कि जब आपकी नई गुड़ाई हो जाए दूसरी बार और जब फूल निकलने वाले हो तब आप उसमें प्रती एकड़ 10 किलो पोटास और चाहे तो आप सिंगल चुपर पास्वेट भी डाल सकते हैं साथ कि अथिकल्यों 317 के शाथ अटे जुटी तो आप डियूगराम या पूरे अफोंपकर पर देप सकते हैं जो कि अधा है को है अदेक घ्न पड़का ओए पंद्रा किलो गराम विश्यों में प्रती नसरीच के चाहते हैं सब्सक्राइए को प्रतिजियों प्रताश तरे यह रहेगा कि अपका फूल ज्याज़ा आएंगे और फल भी काफी अच्छे मत्रा में आएगा बाकी हम इसमें भी एक एकड में पोटास डालने वाले हैं जो कि लगबग 10 से 12 किलो पोटास में डेलेगा शाद्या में हमारे एक एकड का पोटा मत्र का और काफी अच्छे सिदी में भी मत्र है खड़ा हुआ है पिछले सल भी अमने मत्र लगाया था पकी पिछले सल इसका आदे का आद्ध था और इस साल हमने चार गुणा मत्र लगाया है मत्र क्यों लगाया हमने इतना यादा वह आपको अगली वीडियो में हम बताएंगे किस में इंटर क्रोपिंग करने वाले हैं और किस चीज की इंटर क्रोपिंग होगी आपको आने वाले वीडियो में पता चल जाएगी और आने वाली जो वीडियो रहेगी वह बहुत ही ध पर काफी अच्छा काम होगा और काफी अच्छे सी जनकरिया उसमें आपको मिलने वाले साथी यह भी वीडियो में इसलिए बना रहा हूं कि आपको थोड़ा बता पाऊं कि इसमें खाद कौन सा देना चाहिए क्योंकि मटर में खाद कितने हो सकता होती नहीं है मटर जो है इसमें बहुत कम सिमित मातरा में खाद कियो शक्ता होती है अब यूरिया भी बहुत कम डाले और चाहे तो आप 10 किलो प्रतिय एकड़ की साबसाब उसमें पोटाश या फिल बढ़ाने के लिए जो बजार में फ्लावरिंग बढ़ाने के लिए केमिकल आते हैं मतलब दावई बगर आती इस पर आते हैं तो आप चाहे तो उसमें से एक श्प्रे कर सकता है और नहीं भी करेंगे तो भी कोई दिक्कत होती नहीं है क्योंकि यह हमारी GS10 वेराइटी है जो कि GS10 नमर रोन वेराइटी माने जाती है माटर के मामले में और इसके फलिया भी काफी बड़ी होती है और वजंदार होती है तो पिछले साल इसका अच्छा इस्पोंस रहा था आमने एपीतिरी और GS10 लगाई थी एपीतिरी का भी फल कभी अच्छा यह था बाकि एफीतिरी में यह था कि वो जल्दी खतम होगी थी यहनिकि इसकी चार बार तड़ाई तुड़ाई हुई थी एफीतिरी की और खतम होगी थी ताकि GS10 के हमने 5-6 बार तुड़ाई की और फेर भी उसमें कहीं कहीं फलिया लगी होगी थी बाकि इमको बाद में दूसरी फसर लगानी थी इसलिए उसको जल्दी हटा दिया रहा शाती वह मैं आप किस किस चीज़ों की क्रोपिंग कर सकते हैं और अच्छा फाइदा कमा सकते हैं वह आने वाली वीडियो में आपको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबाद दें कि हर अगले वीडियो में तब तक के लिए जय जवान जय किसान